स्थान ग्रहन करें हिंदू अध्यात्मिक एवं सेवा मेला यह एक सेवा प्रकल्पों का मेला है मैं मंच परीचे एवं स्वागत का कार्य प्रारंब करता हूँ आज के इस उद्गाटन समहारों में मुख्य अतिति के नाते उपस्थेद माननिय उपराश्ट्रपती श्री जगदीब धनकर जी के स्वागत के लिए मैं निवेदन करूँगा मेले के चेर्मेन श्री किशोर रूंग्टा जी से कि वे उनका शौल ओड़ा कर स्वागत करें अभिनंदन करें मेले के वाइस चेर्मेन और अध्यक्ष डॉक्टर एमेल स्वनकार जी वे सुभाश बापना जी से भी निवेदन करूँगा कि वे स्मृति चिन्न देकर माननिय उपराश्ट्रपती जी का स्वागत करें अभिनंदन करें पुलोलय येयुल और हम एम हालन इत्क पुल हमा어줍ने करें जीवेत तेखिन नियुम रङकर जा बाएस है कि अबर्मेट North Thomas Thomas क्यों कि वे सब्सक्राश बावर स्वागत करेंन करी है कि जी प्टिम में उलागत आम करें जावचतों में हैं जाबा ठाल्वाओं'? स्मृति चिन्न भेटकर स्वामी विवेकानन जी का चित्र भेटकर आपका स्वागत अभिनन्दन पूज्य संतों के चरणों में बारंबार प्रणाम करते हुए सर्वप्रथम पूज्य शामशरण देवाचारे जी के स्वागत के लिए उनका आशिरवाद लेने के लिए मैं निवेदन करूंगा संस्थान के अध्यक्ष डॉक्तर सुभाष बापनाजी से कि वे उनका शौल ओड़ाकर आशिरवाद ग्रहण करें सुभाष बापनाजी शामशरण देवाचारे जी पूज दिदीमा के स्वागत के लिए मैं आमंत्रित करूंगा राष्ट्रिय संयोजक आधरनिय गुणवंत सिंग्जी कोठारी का कि वे आएं और पूज दिदीमा को शौल ओड़ाकर अभिनंदन करें उनका अशिरवाद लेवें श्री गुणवंत सिंग्जी कोठारी पूज स्वामी चिदानंद सरस्वती जी के स्वागत के लिए मैं आमंत्रित करूंगा राष्ट्रिय स्वहिन सेवक संग के ख्षेत्र संगचालग डॉक्टर रमेश अगरवाल जी को की वे शौल ओड़ाकर उनका स्वागत करें अभिनंदन करें मैं जैपुर शहर की सांसद मंजु शर्मा जी से निवेदन करूंगा कि वे डॉक्टर चिनमे पांडिया जी का शौल ओड़ाकर उनका स्वागत करें अभिनंदन करें मैं सभी मंचस्त पूज संतों से और माननिय उपराश्टर पती जी से निवेदन करूंगा कि कारेकरम का दीप्रज्वलन कर इस मेले का विधीवत उद्गाटन करें पूज सभी संतगण एवं माननिय उपराश्टर पती जी तुर्य करें आपन श्रयर करें बार माननिय उपराश्टर पती मिन आशाया की बच्छोंते नुजुते बच्छोंते नुजुते बच्छोंते बड़ों के हैं के पल सटेव Clinic 하는데 by और गों तरहे थी स्थाइब बाप शंद्यादी पनमों सूथियो था ती बाप प्रेट आप शोटिशांडर्भु रख्या यहां कर्कल ध्वनी से दीप प्रज्वालन के इस आध्यात्निक शनका जैपुर में चोथी बार हिंदू आध्यात्मिक एवं सेवा मेला मुल्य निर्माण एवं राष्ट निर्माण के उद्देश्य से आयोजित किया जा रहा है सारुप्रथम मेले की प्रस्तावना के लिए मैं राष्ट्रिय स्वयंसेवक संग के वरिष्ट प्रचारग एवं हिंदू आध्यात्मिक एवं सेवा फाउंडेशन के राष्ट्रिय संयोजग श्री गुणवंत सिंग्जी को मंच पर आमंत्रित करता हूं कि वे मेले की प्रस्तावना रखें श्रीमान गुणवंत सिंग्जी कोठारी इसी वाले पोडियम पे वैसाब वैसाब इसी पोडियम पे इधर अनन्त श्री विभोषित निंबार का पीठा दिश्वर जगत गुरू श्री शाम श्रन देवाचारिय जे श्री जग्दीज धनकरजी उपराष्ट्पती भारत राष्ट्र एवं मंच पर अपनी अध्यात्मी कुर्जा से जन्जन के अंदर उस्षक्ती का जागरण करने वाले पुज्य सादू संत दीदीमा हिंदू अध्यात्मिक सेवा फाउंडेशन के निमंतन पर यह पधारे हुए फाउंडेशन के सभी संचालक गाण, भिन्न भिन्न संस्थाओं के सभी पधाधिकारी गाण, एवां भाईयो भेनो पूजने मात्री शक्ती। 2009 के अंदर चिन्ने से यह गंगोत्री प्रारम हुई थी और अब तक 28 मेले देश पर के अंदर हुए, अपने देश के 12 राज्यों के 13 स्थानों के उपर, इन आयुजित मेलों के अंदर 4000 धार्मिक संस्थाओं ने भाग लिया, एक करोड के लगवग, भिन्ने भिन्ने मेलों के अंदर जन्समुदाएं ने आकर के, हिंदू समाज के सादू संत, मठमंदिर, इनकी प्रेड़ना से चरने वाले प्राणी मात्र के कल्यान के लिए किये जाने वाले कारियों का आउलोकन किया, इससे संस्थाओं को भी कारिकरता मिले, उनका भी व्याब बढ़ा, पर एक प्रश्णी जो खड़ा किया गया था, कि इत्ती सेवा हिंदू समाज करता है, पर हिंदू के नाम से उसकी सेवा नहीं जानी जाती, ये एक वैश्विक प्रश्णी था, इस पर चंतन, मंथन, मनन हुआ, कहीं प्रकार के प्रियोक किये गए, पुरंथ के अंदर, 2009 के अंदर एस गुरु मुर्थी जी के प्रतनों से, हिंदू अध्यात्मिक सेवा मेले का प्रारम हुआ, इस मेले की जो प्लब्दी रही, एक आपको मैं बताना जरूर चाहूंगा, चन्ने के अंदर देवंद्र वेर गोड़ा एक कम्यूनिटी है, जो ऐसी के अंतरगत आती है, गुरु मुर्थी जी के प्रतनों से, चन्ने की टीम के प्रतनों से, वो मेले के अंदर उन्हों नान प्रारम किया, आने के बाद जो उनको सम्मान मिला, आत्वियता मिली, उससे उनका स्वाविमान जगा, और उन्होंने भारत के महमहिम राष्ट्रपती को ये निवेदन किया कि हमें आरक्षन की सूची से निकाल दीजिए, जब व्यक्ति का स्वाविमान जगता है, तो व्य देश के अंदर एक सबसे पहला उधारण है, और ये उपलब्दी हिंदू अध्यात्मिक सेवा मिलों के कारण से हुई है, हमारे सेवा कारिये, आंदर प्रदेश के अंदर अनन्दपुर जिला है, उस जिले के अंदर पानी की पीने की समश्चाओं का समाधान करने के लिए पट्रपूर्ति के सत्यसाई बाबा ने एक आवान किया, उनके भक्त जुड़े और वह योजना प्रारम हुई आठ सो करोड से, जब योजना पूरी हुई, दो हजार करोड खर्चवा, एक पैसा किसी सरकार से नहीं लिया गया, समाध के सायोग से लिया गया, और इसकी प् पंच वर्षे योजनाओं की, नवी योजनाओं के प्रिम्बल के अंदर की गई, आज देश के लोग कितना जानते हैं, इन सारे सेवाकारियों को कभी हमारी मीडिया ने समाज के सामने लाया, माता अमरता नंद मई, जब सुनामी आया था, उस सुनामी के समय के अंदर, आं नहीं अने को सेवाकारी है, रामकृष्ण मिशन, उसके अगर वैश्विक चिकिसा सेवाओं को देखेंगे, उनके हॉस्पटेल, उनके मॉबाइल सर्विसेज, उनके सेंटर, असी लाख लोगों को वो पूरे साल भर के अंदर और इस्वास सेवाई देते हैं, आज कितने लौग जानते हैं, इस कौन के द्वारा थाने जिला जो बंबई के अंदर है, वो पालघर डिस्टिक्ट, हंगर फ्री, असी गाउं के अंदर उन्होंने काम किया, हंगर फ्री दे दिया, ये सारे सेवाकारिये, इस हिंदु समास के अधारा किये जाते हैं, और हमारी आनी मात्र के कल्यान के लिए हैं आज विश्वः घमारी है और देख रहा है क 있으면 को लेकर कि crispy का म काम कर रहे हैं वन और वन्य सवादान पस्चिम के पास में नहीं इसका सवादान भारत के पास में और भारत के पास में भी स्रिय है कि हम ने का ईसा वास्य इदम सरवं परमपिता परमातमा सची के अंग अंडर ग्यापत है इसलिए हमारी दृष्टी बडी handicap माइन वनी और इस स्रिस्टी के प्रतेक याने कनकन को मने पवित्र माना इसलिए भूमी को मने पीस आफ लेंड नहीं का उसको माता का नदियों को परवतों को पूझने वंदनी हमाना गंगामा सरसोति माता यह हमने कहा पूरे विश्व के अंदर इस दिव्यता के दर्शन किया है और आज उसकी आवशक्ता है इस काम को लेकर के हमें आगे बढ़ने की जरूत है पांच मुन का समय दिया मैंने दो मुन ज़्यादा ले लिए मैं इनी शब्दों के साथ मेरे वानी को इराम देता हूँ अपना स्थान ग्रन करता हूँ माननी गुणवंत सिंग जी ने गागर में सागर कहा है स्वागत भाशन के लिए मैं आमंत्रित करता हूँ मेले के चेयर्मेन श्री किशोर रूंग्टा जी को कि वे आएं स्वागत उत्वोधन के साथ अपना वक्तव्य रखें श्री किशोर रूंग्टा जी देवियों और सर्जनों हमारे खुद के माननी है श्री हंकर साब बैठेवे गुरूं आप सब को प्रणाम आज इस हुन्दूत हाद्यत्मिक के सेवा मेला के उद्गातन समारों के मंच पर उपस्ते भारत के उपराश्ट्रकती माननी है धनकर जी पुझे संत जन एवं बस्तित सभी भुजर को माताओं बहनों युवाओं का इसे कारिकम में आप सभी का हादिक स्वागत वाभिनांदन करता हूँ आज हम केवल एकत्रेत नहीं हुए हैं बलकि हम एक प्राचीन और गारवशाली परंप्रा का हिस्सा हैं जो हमारी जड़ों को सदियों से पोशित करती आई है पवित्र गंगास की धारा से लेकर तामिल नावरू के वो प्राचीन मंदनों तक हमारे देश की मिट्टी में एक ऐसी सांस्क्रित पहचान है जिसे कभी मिटाया नहीं जा सकता लेकिन आज हमें एक ऐसे मोड पर हैं जहां हमारी पहचान खत्रे में हैं हमें अपके वल अतीद पर गर्व करने से कुछ हासिल नहीं होगा अब हमें अपनी संस्क्रिती को सुख्षित करने के लिए खड़ा होना होगा अगर हम चाहते हैं कि हमारा राष्ट बना रहे हिंदू बना रहे मुझे विश्वास है कि विचारों की पस्टता और करेज ही हमें सही दिशा में ले जा सकती है इसे मैं सीधे मुद्धे पर आता हूँ सवाल ये है कि हम आगे कैसे बढ़ें एक ऐसी दुनिया में जहां विवाजन कारी टाक्ते हमारे अस्तृत पर लगातार हमले कर रहे हैं क्या हम तयार हैं अपने मुल्यों के रक्षा करने के लिए? क्या हम तयार हैं उस सांस्रिटिक जीवन मुल्यों को बचाने के लिए? जिसमें हमें हमारे गौरव शाली अतीत को जोड़ा है और सबसे जरूरी क्या हम तयार हैं अपने आपको बचाने के लिए जो की एक बहुत महत्पूर्ण और मेरी ख्याल से एक इमर्जन्सी की जर्रत है लोक्तांत्र में हर नेता जनकल्यान के वादों से चुना जाता है लेकिन अंतताय मतताताओं को बुनियादी सुधाओं से अधिक क्या आवश्यक्ता होती है चुनुई सरकारें के लिए हिंडियों के खिलाफ कानूनी, सामाजिक, शैक्षिक और समवधानिक भैदबाव को संबूतित करने का समय आ गया है कोई कारण नहीं बनता कि हमसे भैदबाव क्यों हो रहा है